हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ekta's lazeez food में। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और हमारी videos का भरपूर आनंद ले रहे होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से हम वापस आ चुके हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार four in one instant snacks recipe के साथ, जो कि होने वाली है बहुत ही ज़्यादा Holi स्पेशल वीडियो आज की। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी videos को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ अभी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी दबा दें जिससे हमारी सभी मज़ेदार videos की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप हमारी videos का भरपूर आनंद उठा सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई समय बर्बाद किए। तो दोस्तों यहाँ पे हमने पहली स्नैक्स रेसिपी के लिए कुछ आलूओं को छीलकर अच्छे से धो लिया है और अब चिप्स कटर मशीन की मदद से इनके पतले पतले चिप्स बना लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। और अब इन सभी कटे हुए आलू को अच्छे से धो लेंगे और फिर इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। और अब इन सभी कटे हुए आलू को अच्छे से कलर में मिला दें और फिर इन्हें पानी में से निकाल लें। और इसके बाद एक सूती कपड़े की मदद से इनका सभी पानी जो है अच्छे से पोंछ दें और इनमें से पानी बिल्कुल सुखा दें। देखिए कुछ इस तरह से अच्छे से पानी सुखा देंगे। तो दोस्तों अब इन सूखे हुए आलूओं को इस तरह से एक के ऊपर एक करके अरेंज कर देंगे। और अब इन सभी पे कॉर्न स्टार्च यानी अरारोट छिड़क देंगे। इसके बाद इस सभी को ऐसे करके रोल कर लेंगे और इनको टूथपिक की मदद से सेट कर देंगे। दोस्तों जितने पतले आलू के स्लाइस होंगे उतना ही बढ़िया ये रोल बनेगा।
दोस्तों, ये देखिए अब सभी आलू जो है रोल होके तैयार है और अब इन सभी आलूओं को डीप फ्राई कर लेंगे अच्छे से सुनहरे होने तक। तो देखिए दोस्तों, तेल बिल्कुल गर्म है और अब हम इसमें सभी आलूओं को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब ये बिल्कुल तैयार है और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी आलूओं को भी हम डीप फ्राई कर लेंगे अच्छे से। तो दोस्तों चलिए अब हम इसे थोड़े स्पाइसी बनाने के लिए इसमें थोड़े से मसाले ऐड करते हैं। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, साथ ही थोड़ा सा जीरा पाउडर और लास्ट में कस्तूरी मेथी डाल देंगे और अब ये बिल्कुल तैयार है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज की सेकंड स्नैक्स रेसिपी की तरफ, जिसके लिए हमने ये बचे हुए आलूओं को डीप फ्राई कर लेने हैं। और इनको अच्छे से सुनहरे होने तक फ्राई कर लेंगे। दोस्तों अब हम गैस पे एक फ्राई पैन को चढ़ा देंगे और फिर हम उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, साथ ही डालेंगे थोड़ा सा अदरक और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट और फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच red chilli chatney, जिसकी रेसिपी की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और फिर इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे और उसके बाद इसमें सभी फ्राई किए हुए चिप्स को हम डाल देंगे। और अब इन सभी चिप्स को अच्छे से मसालों के साथ मिला लेंगे जिससे ये स्पाइसी हो जाए। और अब गैस को ऑफ करके इन्हें प्लेट में गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। देखिए अब ये बिल्कुल तैयार है। तो देखिए दोस्तों, हमारी दूसरी रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार है। और अब हम चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तीसरी स्नैक्स रेसिपी की तरफ, जिसके लिए हमने थोड़े से आलू को पहले ही उबाल के रखा हुआ है। और अब हम इस उबले हुए आलू को एक छन्नी की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे। तो दोस्तों छन्नी से मैश करने से क्या होगा कि ये बिल्कुल फाइनली मैश होंगे और इसमें एक भी लम्स नहीं रहेंगे।
देखिए दोस्तों, मैश करने के बाद अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा कुटा हुआ लहसुन, थोड़ा सा जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और अब हम इसमें डालेंगे कॉर्न स्टार्च यानी कि अरारोट और अब हम इनका अच्छे से एक डो तैयार कर लेंगे। दोस्तों, अरारोट डालने के बाद ना ये बहुत ज़्यादा स्टिकी हो जाता है, जिसकी वजह से ये आपके हाथों में बहुत ज़्यादा लगेगा। दोस्तों, डो तैयार होने के बाद हम स्लिप पे इस तरह से अरारोट को छिड़क देंगे और अब हम डो को इस पे रख के अच्छे से अरारोट को डो में लपेट लेंगे और फिर इसको अच्छे से लंबा सा बेल लेंगे और अब इसकी हम कटिंग करेंगे एक ग्लास की मदद से, जिससे ये गोल कटे एकदम। और अब इन सभी सर्कल्स के अंदर से हम एक और सर्कल्स काटेंगे छोटे ग्लास की मदद से। और देखिए दोस्तों, अगर आपको इसको ग्लास की हेल्प से कटिंग करके नहीं बनानी है तो आप इस तरह से हाथों से भी डोनट्स के शेप दे सकते हैं इन स्नैक्स को। तो चलिए दोस्तों, अब इन्हें भी डीप फ्राई कर लेते हैं अच्छे से। देखिए दोस्तों, अभी बिल्कुल सुनहरे हो चुके हैं और अब हम इन्हें प्लेट में निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे आज के वीडियो की आखिरी और फोर्थ स्नैक्स रेसिपी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, इसके लिए हमें कच्चे आलू को कद्दूकस कर लेना है अच्छे से।
और फिर इन कद्दूकस किए आलू को अच्छे से धो के एक सूती कपड़े में निकाल के इनका पानी सुखा लेंगे अच्छे से। और अब हम इन आलूओं में मिलाएँगे थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च यानी कि अरारोट और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। और दोनों को मिलाने के बाद इनको छोटे छोटे बॉल्स की शेप दे देंगे हाथों की मदद से। ये देखिए सभी बॉल्स अब बन के तैयार हैं और अब हम इन्हें भी डीप फ्राई कर लेंगे अच्छे से। देखिए दोस्तों, अब ये सभी बॉल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब इन बॉल्स को स्पाइसी बनाते हैं। तो सबसे पहले इस पे हम डालेंगे सूखी हुई कस्तूरी मेथी और फिर डालेंगे इसमें थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और साथ ही थोड़ा सा चाट मसाला। और अब ये crispy एंड स्पाइसी बॉल्स खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो दोस्तों, ये सभी स्नैक्स दिखने में जितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, ये सभी खाने में भी उतने ही crispy एंड स्पाइसी लगेंगे। तो दोस्तों, अब इन सभी को गर्मा गर्म red chilli chatney के साथ सर्व कर देंगे और आपको red chilli chatney की वीडियो की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो दोस्तों, इस Holi ज़रूर ट्राई करें हमारी instant four in one snacks recipe और हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारी आज की वीडियो हो जाती है यहाँ पे कंप्लीट। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे हमारे चैनल की सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे और आप हमारी videos का भरपूर आनंद ले सकें। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ फिर मिलेंगे आप सभी से एक नई और मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.